What's up guys, welcome back to the channel, आज है सब खेले वाले Minecraft, लेकिन hardcore mode पर, yes guys, hardcore mode एक ऐसा mode है, जिसमें हम एक बर मर जाते हैं, तो हमारा पुरा का पुरा world डिलीट हो जाएगा, और हम दो बार से respawn नहीं हो सकते, बस एक ही हमें life मिलती है, जैसे की real life में होता है, आज हो guys, फिर बिना किसी देरी के बीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, अभी मैं आ गया हो अपने world में, hardcore world में, इसका नाम रखा है, मैं little hardcore world, अभी मैं इसमें trees कट कर लेता हूँ, फिर मैं आप सभी से मिलता हूँ, crafting table बना के, all right guys, अभी मैंने crafting table बना लिए और थोड़े से हम tools बना लेते हैं, जल्दी है, थोड़े से क्या मैं pickaxe बनाने बना लोंगे हमारे पास stone है, देख सते हो guys, यहां से stone collect करते हैं, फिर stone के tools बनाएंगे guys, जल्दी हम पहले तो guys, हम stone collect कर लेते हैं, मैंने stone collect कर लिए और मैं जल्दी सारे tools बना लेता हूँ, एक मैंने X बना ली और एक shot बना ली और एक मैंने pickaxe बना ली बस इतनी हमें जरूरत है, और shovel चाहें बना सकता हूँ मैं, okay तो बना लेते हैं, थोड़ी ची मैंने stick बना लिया, अब shovel बना लिया guys, तो जल्दी यहां से निकलता हूँ, अभी guys मैं थोड़ी ही दूर आया हूँ और यहां पर भाई साब पानी लग रहा है, यहां पर पानी हैं लेकिन इसके नीचे शायद बहुत ज़दा बड़ी माइन है, हो भाई, यहां पर मतलब माइनिंग कर सकते हैं गाई हम नीचे जांका, लेकिन गाइस मुझे iron दिख गया है, तो मैं जल्दी आयरन कलेक्ट कर लेता हूं, बात में देखते हैं इसाइं माइनिंग करने कलेटे हैं आयरन, तोड़ लेता हूं और इसके बाद मैं आपको दिखला दे तो मैंने 14 लोक्स तोड़ लिये एक अगटे कर लिया एंड यहां से जल्दी से सैपलिंग एक्टी करके मैं निकलता हूं मेरे हिसाब से अमारा घर यहीं पर बना लेना चाहिए हमें क्योंकि मैं बहुत जादा दूर आ चुका हूं इसलिए मैं जल्दी थोड़ी सी घ्राइस कर ले तो यहां पर हम अपने बनाने वालें घर चोटा सा बनाएंगे ज्यादा बड़ा नहीं बनाएंगे गाइस अभी मै बना लेंगे वह बाइसाब रैड कलर रैबिट होता है कि नहीं आप सची सची बतलाना कि मैंने तो पहली बार देखा माइनकुप मैं 4 साल से खेल रहा हूं और मैंने तो भाइसाब पहली बार रैड रैबिट देखा मेरा बडलाना और मैं जल्दी अल्दी सारे ट्रीज कर ले दाउन क्योंकि हमें टेज के लॉक की बहुत ज़्यादा जरूरत होने वाली है यह ब्लैक रैबिट बहुत ज़्यादा क्यूट है यार मुझे तो यकीन हो रहा भाई अगर गई आपको पता है कि यह रेर होता है कि नहीं मुझे कमेंट करके जरूर बतलाना हो मुझे न याद रखेंगे और देखो फिर से क्लिक हो गया जाए इस रइबिट की जो हाइड है इसको हम अलगी रखने वालें गाई क्योंकि इस रेबिट को हम याद रखने वाले ब्लैक रविट था भाई इसको हम जल्दी है चेस्ट में रख देते हैं इसके हाइड को गाईज स्लिप भी करना जरूरी है और मोस्ट गाईज दिवार तो खड़ी हो चुकि हमने अपने घर के लिए खड़ी कर दी और मैंने बहुत ज़्यादा चोटा गर बनाया है यकीन करो इससे ज़्यादा बड़ा घर मैं बनानी सकता क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग मैं दूर दूर जाके कट कर रहा था त्री लेकर आ रहा था मतलब लॉक्स लेकर रहा था त्रीक इसलिए मुझे घंटे से जादा व्यूत है मैंने इतना सारा घर बनाया है और गायाईस देख से और मैंने पनी चेस्ट में लोग रख दी और यहां पे मैंने खेड़किंगे बनाईए काई देखो काई लोग फानली को इस घंटा हो चुका और मैंने भाइससाब दो घंटों में इतना ज्यादा बड़ा घर बना दिया है और आप देख सकते हैं यहां trader भी आ चुका और मैंने इतना ज़्यादा ओपी घर बनाया मैं आपको क्या ही बतला हूँ बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है यह वाला घर अभी आपको दिखलाने वाला हूं में तो यहां पर आपको दिखला दो मैं उचे बहुत जदर टाइम उची का मैंने माइनिंग भी बहुत सारी किये और मुझे बहुत साधा आईरन मिल चुका है मैं जल्दी से एक आईरन का सूट भी बनाने वालो मतलब कि एक हàiरमर बनाने वालो आयरन का पूरा का पूरा और ये देखो ट्रेडर बाज साथ यe क्या कर रहा है ये डेख सकते हूँ गैस यार। को तो यह क्या कि बार को बार बागा आए यहार और चुक्त वार श्रभाद आ उन्ध हम के लिगए उसी भागा कर दिया नगा regulus मैं एपना सारा को समान इस चैस्ट के अंदर रख देता हूंकि मैं आ लीगा आर्मर अपने लिए आरन का कंड़िसा कील रहता है हुंड कई मुनिए हाइरन का या हर्मर्ध बना लिए भर वर्त कम माईनिंग का मार हैं आज की वीडियो में देख सकते हो गैस हमने आरन का आर्मर भी बना लिया है क्या देख सकते हो अपलोग मैंने हो ठीर अजिए कर लिया है तो मैंने हो यह बनाई हो ठीक है अभी हम बाहर बनाने वाले हैं झाल पार्मिंग सी जिसमें कि गाइस हम कर सकते हैं थोड़ी सी फार्मिंग मेरे पास फोड़ी शीट्स पढ़े हुए आप देख से तो थर्टी फोर पढ़े हुए शायद थर्टी वन सॉरी गाइस मैं आपको घर दिखला देता हूं गाइस देख तो कि हमने ऐसा कुछ घर बना लिया है थोड़ मैं थोड़ी सी शीट्स ले रहा हूं और यहां पर मैं जल्दी थोड़ी से फार्म लेंड एरिया बना रहा हूं और मैंने एक वाटर वकेट यहां पर प्लेज कर दी है क्यों हमारा फार्म लेंड एरिया रहना चाहिए और जल्दी सारे शीट्स मिला देते हैं मतलब की लग यह था हमारे एपिसोड नमर बन हाड़कोर सीरीज का आपको वीडियो कैशी लगी जरूर कमेंट कर देना एंद मिलता हूं मैं आप सभी से नेक्ष्ट वाली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई गाई